अपने परिवार को लेकर हमेशा डरी सहमी रहती थी एक्ट्रस दिपिका ककर रहां एक्ट्रोस दिपिका ककर ने कहा कि वो अपने परिवार को लेकर हमेशा डरी सहमी रहती थी दिपिका ककर इन दिनों मंदर हुट को काफी इंजोई कर रही है दिपिका अपनी मैरेड लाइफ में बहुत खोश है लेकिन अपनी जिंदगी के कई उतार चढ़ाओ भरे दौर देखे हैं एक इंटर्व्यू के दौरान दिपिका ने बताया कि मुश्किल दुनों के बारे में याद करते हुए कि उनकी परवरिश कैसे तूटे बिखरे घर में उल्चे हुए रिष्टों के बीच में हुई दिपिका ने कहा कि मेरे पेरेंट्स ने अपने हिसाब से हमेशा मुझे बेस्ट ही दिया है दिपिका ने कहा कि जब आप मुश्किलों से भरे घर में बड़े होती हैं तो आपके उपर गहरा आसर होता है दिपिका ने आगे ये भी कहा कि कुछ बच्छे डिप्रेशन में चले जाते हैं तो कुछ गुस्यल रवये के हो जाती हैं वहीं कुछ के अंदर सब कुछ दबाए रखने की श्रम ता जाती है दिपिका ने कहा कि मैं बच्पन से ही सब कुछ अपने अंदर दबाए हुए रखती थी यही कारण है कि मैं आज भी जादा दोस्त नहीं बना पाती आज भी मैं दूसरों को अपने स्पेस में खुसने नही देती हूं दिपिका ने बताया कि कैसे बच्पन में उनके दिन काफी जादा डरे सहमें रहते थी बता दे कि दिपिका के पेरेंट्स डाइवोर्ची हैं दोनों अलग-अलग रहते हैं हाला कि अपनी बीटी की खुश्यों में दोनों अक्सर शामिल होते हुई नजर आते हैं वहीं दिपिका के ससुराल की बात करें तो दिपिका के ससुराल में सभी एक साथ एक छट के नीचे रहते हैं जो कि दिपिका को बेहत अच्छा लगता है